हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। सरकारी शिक्षक भर्ती का नया एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालय से, जिसमें शैक्षिक और गैर शैक्षिक पदों पर vacancy आई है। इस vacancy में महिला पुरुष दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, यहाँ पर आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। यदि आपने बीएड किया है या बीटीसी किया है, डीएलएड किया है, बीएलएड किया है, सभी आवेदन कर सकते हैं। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर सबसे पहले जो है नेम ऑफ पोस्ट आप देख लें। फुल टाइम टीचर की vacancy है। यहाँ देखें शिक्षक एवं शिक्षिका, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। हिंदी भाषा में, अंग्रेजी भाषा में, गणित, सामाजिक विज्ञान, साइंस टीचर में जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान एवं गणित, physical education teacher, computer teacher, लेखापाल, सह कंप्यूटर ऑपरेटर की है, सपोर्ट स्टाफ रात्रि प्रहरी की है, मुख्य रसोइया, सहायक रसोइया की vacancy है। अभी जो है क्वालिफिकेशन आप जो है अच्छे से देख लें। यहाँ पर लिखा है कि 1 2 3 4 5 पर अंकित पद, यानी कि भाषा Hindi, English, maths, social science और साइंस टीचर, तो इनके लिए जो है ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स आपके अनिवार्य हैं। अगर आपने उच्चतर शैक्षणिक योग्यता यानी आपने अगर पोस्ट ग्रेजुएशन की है सब्जेक्ट में तो इनको प्राथमिकता दी जाएगी। साथ में जो है आपके पास बीएड या फिर बीएड या फिर प्रारंभिक शिक्षा प्राइमरी लेवल का आपके पास 2 वर्षीय डिप्लोमा जिस भी नाम से जाना जाता हो आपके राज्य में, ठीक है, बीटीसी है, बीएसटीसी है, डीएलएड है, बीएलएड है, जिस भी नाम से आपने किया हो प्राइमरी लेवल का डिप्लोमा या बीएड वाले दोनों ही जो हैं इसके लिए एलिजिबल हैं। यहाँ पर जे टेट, सी टेट या फिर आपके राज्य का टेट, ये भी आपका क्वालिफाई होना चाहिए 1 टू 8 के टीचर्स के लिए। कक्षा 9 से 10 के लिए वर्गीकृत किए गए पद पूर्णकालिक शिक्षक शिक्षिका विज्ञान विषय समूह जीव विज्ञान, रसायनिक विज्ञान, भौतिकी एवं गणित के लिए जे टेट, सी टेट या फिर पड़ोसी राज्यों से टेट में उत्तीर्ण रहना अनिवार्य नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट आपको दिखाए हैं 1 टू 5 यानी Hindi, English, maths, social science और साइंस। यहाँ पर जो जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिकी विज्ञान, इनके लिए जो है बताया है 9 टेंथ के लिए कि आपके पास जो है अगर टेट नहीं है तो भी आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखें, पूर्णकालिक शिक्षक शिक्षिका कंप्यूटर तथा शारीरिक शिक्षक शिक्षिका के पद के लिए भी जो है कोई भी टेट नहीं चाहिए।
लेखापाल सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए बीकॉम 50 परसेंट मार्क्स के साथ में और किसी भी मान्यता प्राप्त प्रतिष्ठान से एक वर्षीय कंप्यूटर कोर्स में पीजीडीसीए, डीसीए या फिर कोई भी समकक्ष परीक्षा आपने उत्तीर्ण की हो। हिंदी और इंग्लिश में कंप्यूटर टाइपिंग के साथ टैली सॉफ्टवेयर की जो है नॉलेज अनिवार्य है। सपोर्ट स्टाफ के लिए मैट्रिक, मुख्य रसोईया के लिए आठवीं पास, सहयोग सहायक रसोईया के लिए आठवीं पास। तो ये क्वालिफिकेशन है जो मैंने आपको बता दी। अब जो है सैलरी इसमें कितनी देंगे, तो इसमें जो सैलरी इन्होंने बताई है, पूर्णकालिक शिक्षक शिक्षिका के लिए सैलरी पंद्रह हजार आठ सौ चालीस, fifteen thousand eight hundred forty प्रति माह देय होगी। संविदा के आधार पर vacancy है और इस संविदा को जो है ईयर वाइज जो है बढ़ाते जाएँगे और आपके जो है टू फिफ्टी रुपीज़ की वार्षिक वेतन वृद्धि प्रति वर्ष जो है आपकी इसमें होती जाएगी। सैलरी जो है वो आपकी हर साल जो है बढ़ती जाएगी। तो ये गवर्नमेंट स्कूल से है vacancy. vacancy झारखंड शिक्षा परियोजना बोकारो से आई हुई है। इसमें जो है सभी राज्यों के कैंडिडेट जिन्होंने बीएड किया है, बीटीसी किया है, बीएसटीसी किया है, डीएलएड किया है, बीएसटीसी किया है, सभी आवेदन कर सकते हैं। वन टू एट्थ के लिए सी टेट, जे टेट या फिर आपके राज्य का टेट क्लियर होना चाहिए। नाइन टेंथ के लिए नहीं चाहिए, कंप्यूटर टीचर के लिए भी नहीं चाहिए। ठीक है, यहाँ पर देखें चयनित होने वाले शिक्षक या शिक्षकेतर कर्मी की सेवा अनुबंध के आधार पर प्रथमतया यानी पहले वर्ष जो है आपको लेंगे और आपका कार्य जो है अच्छा होने के बाद एक एक वर्ष की अवधि के लिए सैलरी भी आपकी इंक्रीज होती जाएगी और आपका टाइम पीरियड भी जो है वो बढ़ाते हुए जाएँगे। शिक्षक शिक्षिकाओं एवं लेखापाल को आवासीय परिसर में ही जो है रहना अनिवार्य होगा, यानी सैलरी के साथ में आपको आवास की सुविधा तो इसमें मिलेगी ही। चयन हेतु अभ्यर्थी की न्यूनतम उम्र 21 वर्ष होनी चाहिए। अनरिजर्व कैटेगरी की 35 वर्ष है। फीमेल कैटेगरी चाहे किसी भी कैटेगरी की हो, अनरिजर्व ईडब्ल्यूएस बीसी 38 है। उसके बाद एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस के लिए 37 है। S C S T male female 40 वर्ष है। पी डब्ल्यू वी डी की 10 साल छूट है इसमें, यानी 35 के बाद 10 साल और 45 ईयर तक के। अनुभवी महिला एक्स सर्विसमैन को 5 वर्ष तक की जो है आयु सीमा में और छूट दे रहे हैं ये। आवेदन करने के लिए क्या करना है, तो अभी एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को यहाँ दिखा दिया जाएगा। पूर्णतः भरे हुए आवेदन पत्र आपके सभी डॉक्यूमेंट के साथ में अंतिम तिथि 13 अगस्त 2024, ध्यान रखना है 13 अगस्त 2024 पाँच बजे तक इस एड्रेस पर भेजना है। जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला कार्यक्रम पदाधिकारी, झारखंड शिक्षा परियोजना कैंपस, मध्य विद्यालय, S B S Chas, Vaibhav hotel के पीछे, Bokaro eight two seven zero one three. ठीक है, कोई भी इसमें फ़ीस नहीं लग रही है, किसी भी कैटेगरी के लिए कोई फ़ीस नहीं है। तो समय पर ही भेजें क्योंकि आपको बाय पोस्ट ही भेजना होगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है। एक चीज़ और ध्यान दें, आवेदन करने वाले अभ्यर्थी को अनिवार्य रूप से आवेदन के लिफाफा के ऊपर लाल रंग से मोटे अक्षरों में आवेदित पद का नाम, किस पद के लिए आप आवेदन कर रहे हैं उसका नाम एवं कोटि अंकित करना अनिवार्य होगा। कोटि जो कि आपको अभी यहाँ पर देखी आपने, दोबारा से देख लें आप, ये देखिए आपको कोटि अनिवार्य करना होगा, unreserved, B C one, B C two, S C, S T, E B C, ठीक है, ये आपको जो है लिखना ज़रूरी है। उसके बाद देखें, कुछ भी मिस्टेक नहीं करनी है। आवेदन के साथ में क्या-क्या आपको लगाना है, तो आपको 23 मल्टीप्लाई 10 सेंटीमीटर का खुद का पता लिखा हुआ दो लिफाफा, ये ज़रूर आपको इसमें लगाना है एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में। अच्छे से आवेदन को फिल करना है, दो लिफाफे लगाने हैं आपको, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी लगानी है। जो आरक्षित श्रेणी है झारखंड की, जाति प्रमाण पत्र, उनकी फ़ोटोकॉपी लगानी है, बस यही, ठीक है। तो आप ध्यान दें, ये डॉक्यूमेंट जो है वो सही तरीके से आपको लगाने होंगे। ये एप्लीकेशन फॉर्म है, थोड़ा नीचे आएंगे तो इसी में मिल जाएगा। नोटिफिकेशन कैसे देखेंगे एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए, सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आएँ, झारखंड सरकार जिला बोकारो, यहाँ पर आप लोगों को दिखेगा व्हाट्स न्यू के साइड में नोटिस, नोटिस पर क्लिक करना है। सेकंड नंबर पर लिखा है important information for selection in Netaji Subhash Chandra Bose residential school, इस पर आप क्लिक करेंगे। सारा प्रोसेस समझें आप पहले, स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को हर वीडियो में बताती हूँ। यहाँ पर स्टार्टिंग डेट जो है 18 जुलाई है, तो 2-3 दिन पहले ही जो है ये विज्ञापन जारी किया गया है। 13 अगस्त last date रहेगी। व्यू टू एम बी, यहाँ पर आप लोग इसे देख सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आगे क्लिक here to download, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने ये पूरा नोटिफिकेशन होगा 6 पेजों का। सबसे नीचे आप आएंगे तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा।
तो जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है ऑफिशियली आप लोगों को सारी चीज़ें बताई जाती हैं, कोई भी vacancy फेक नहीं होती है, तो आप निश्चिंत रहें। और अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, इच्छुक हैं, तो बिल्कुल अप्लाई करें। समग्र शिक्षा के तहत जो है ये vacancy जारी की गई है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.